मैं दीपक शर्मा आपके अपने यूटूब चैनल दीपक साइन्स क्लास्स में आपका स्वागत है बच्चो इससे पहले वाली क्लास में हमने डोलतन के परमानुसिद्दान के बारे में बात की थी कि डोलतन का परमानुसिद्दान क्या था डोल तन ने परमानु के बारे में किया बाते बताई वो सभी बाते बच्चो मैंने इसे पहले वाली kラस के अंदर उसमें डिटेल से चर्चा की थी बच्चो आज हम हमारी इस kラस में पहले तो हम बात करेंगे कि डोल तनके परमानु सिद्धान के क्या तो भून थे और बच्चो क्या कमिया थी क्या दोस्त थे ठीक है उसने बार में बच्चो हम बात करेंगे परमानु के अवपरमानु के बारे में कि परमानु के जो अवपरमानु सब एटोमिक पार्टिकल होते हैं वो कितने होते हैं क इसने उनकी खोच की है, उनके बारे में बिल्कुल बेसिक लिजानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है बच्चो, तो पहले तो आप सबे क्लास को सेर कर दीजिए, अगर आप चैनल पर पहले बार आए हो, तो सब्सक्राइब जरूर करने, बैल आइकन को दबाने बिल्कुल ना भूले ताक कि मैं जैसे ही क्लास आए, तो आपको तुरंद नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है बच्चो, और नोट्स मेरे साथ साथ आप यहां से उतारते रहें, ठीक है, मैं एक एक चीज़ को यहां नोट डाउन करूंगा, और उसको आपका स्क्रिन सोट लेने का आपको परमानु सिद्दान के गुण, कि डौर्टन के परमानु सिद्दान के क्या गुण है, बच्चो हमें कहीं हमारी बुक में कोई भी बात नहीं छोडेंगे, NCRT का बिलकुल निचोड निकाल देंगे, कुछ भी नहीं छोडेंगे, ठीक है ना, हम बिलकुल जीरो से, बिलकु चर्चा करेंगे और एक बहतरी नोलेज गरान करेंगे ठीक बच्चो तो हम बात करेंगे डोल्टर के परमानु शिद्दान के क्या गूर थी बच्चो मैंने आपको बताया था कि परमानु के बारे में सबसे पहले भारतिय दार्शनि महर्शी कनार ने लगभर 600 इसा पूर में अपने वैससिक गरंद के अंदर बताया था कि जो परमानु होता है वो क्या होता है महर्शी कनार ने बताया कि यदि हम द्रिवे का मतलब पधार्थ का लगातार विभाजन करते जाएं लगातार उसे छोटे-छोटे टुगणों में तो अंत में हमें एक ऐसा सुक्षतम कर प्राप्त होगा जिसे हम आगे और विभाजित नहीं कर सकते और बच्चो महर्शी कनार ने उस सुक्षतम ऐ विभज्य कर कोई क्या कहा था परमानु कहा था उसके बाद में एक और भारती दार्ष निकाये जिनका नाम था पकुदा कात्यायां उन्होंने बताया कि ये परम ने बतावस्ता में होते हैं इसलिए जो दरिय होता है वो भिल-भिल रूप में पाया जाता है और बच्चो जो बात महर्शी कनार ने बताई थी वही बात कुछ वर्शो महर्शी कनार के कुछ वर्शो बाद लगबक ढ़ाई सो वर्शं बाद दो गिर्त दासी कोर थे उसके बाद में काफी लंबे समय गुजर जाने के बाद में सन 1808 में जो इसकूल के अंदर इक अध्यापक थे उन्हों ने बच्चों एक मोडल दिया परमानू के बारे में बिल्कूल तथ्यों के आधार पर जिसे जोन डाल्तन का परमानू मोडल कहा जाता है और बच्चों व अगर आपने वो नहीं देखिया है, तो पहले आप उस class को देखें, नीचे description में link दे रखा है, ठीकर है, वहाँ जईएर वहाँ से आप class को देख सकते हैं, ठीकर है, तो बच्चो जोन डालतर ने क्या बताया, जोन डालतर ने वही बात बताई थी, कि जो परमानू होता है को एविभाज्यकन होता है, क्या होता है, एविभाज्यकन होता है, और बच्चो आज हम चर्चा में करेंगे कि क्या वर्तमान में परमानू एक एविभाज्यकन है या नहीं, उसके बारे में भी आज हम हमारी इस class में बात करेंगे, तो देखो बच्चो, जोन डालतर ने जो अपना जो परमानु सिद्दान्द दिया था, बच्चो वो परमानु सिद्दान्द उसके क्या गुर्ण है, उसका बच्चो पहला गुर्ण है, जोन डार्टन ने अपने परमानु सिद्दान्द की सायता से द्रेमान संक्षन लियम, जो द्रेवे का द्रेमान संक्षन लियम रिवे का आई विनासिता का नियम था, बच् caller just caterpillar को ने तो हमें विनास कर सकते हैं नहीं यमिम उसका सरजन कर सकते हैं, ठीक है न, ये नियम कौन सा नियम है द्रेमाल संगर्षण का नियम है और बच्चो इसकी सफलता पूरोग व्याख्या किसने कर दी जोन डाल्टर ने अपने परमानु सिद्दान से कर दी जो मैंने इससे पहले वाली ग्लास में आपको डेटेल से बताया था ठीक है ना तो ध्यार से समझे पहला गुर क्या है पहला गुर है बच्चो जोन डाल्टर के परमान मोडल का पहला गुर ये है कि इस मोडल की सायता से दर्वे की एविनासिता के नियम की सफलता पूरोग व्याख्या की जा सकती है दर्वे के एविनासिता के नियम की सफलता पूरोग के व्याख्या की जा सकती है ध्यान से समझिये बच्चो ध्यान से समझिये की जा सकती है ठीक ना या की जा सकती दर्वे के एविनासिता के नियम की सफलता पूरोग व्याख्या की जा सकती ठीक ना क्योंकि जोन डाल्टर ने बताया था कि जो रासा ही कभी गिया होती है उनमें पर्मानु भाग लेते हैं वो पर्मानु पुनल व्यवस्तित होती है लेकिन रासाइन कभीक्रिया में पर्मानु को ने तो बनाया जा सकता है नई नर्ट किया जा सकता है अथार रासाइन कभीक्रिया से पहले पर्मानु की संख्या और रासाइनिक अभीक्रिया के बात बर्माणू की संख्या क्या होती है समान होती है और बच्चों समान करने के लिए हम किसी भी रासाइनिक समीकान को संतुलित करते हैं और बच्चों ये बात हमने 10th क्लास में पढ़ करके आये थे कि रासाइन कभी क्रिया को हम संतुलित क्यों करते हैं और किस विदी से करते हैं हिट एंड ट्रायल विदी से संतुलित करते हैं ठीक है न ये बात ध्यान रखना तो एक दो द्रिवे के ऐ मिनाशिता के नियम की सपलता पूरोद व्याख्या की जा सकी दूसरी बात बच्चो जोन डाल्टन का जो पर्मानु सिद्दान था वह उन नियमों की वारे में भी बताता है जो इस्तिर संगटन के नियम थे और जो गुनित अनुपात के नियम थे उनकी भी जोन डाल्टन का पर्मानु मोडल है वो सपलता पूरव क्या कर देता है इसे पहरे वाली क्लास में बिलकुल डिटेल से बताया दिनके बारे में इस्तिर संगटन के नियम तथा गुनित अनुपात के नियम की भी सफलता पूर्वा के व्याख्या की जा सकती है या की जा सकी है तो बच्चों ये तो जो डाल्टन के परमानुसिद्दान था सोडी उसके क्या गुन है उसके बाद में बच्चों अगर मैं दोस के बारे में बात करूं किसके बारे में बात करूं डाल्टन के परमानुसिद्दान के दोस तो क्योंकि उस ताइम में आपको पता है पर्मानु क्या था ए विभाज्य था और बच्चों मैं बता दू वर्तमान में पर्मानु क्या है विभाज्य है विभाज्य कैसे है वो मैं आपको किलियर रहूंगा भी आप दो मिनट रुके ठीक है अब ध्यान से समझे दोस्ट क्या थ जोन डार्टन उस समय ये भी नहीं समझा सके थे कि एक ही तत्व के परमानों का द्रेमान होता है वो अलग-अलग क्यों होता है ये तो बता दिया द्रेमान संक्षन नियम के तो जोन डार्टन ने व्याख्या कर दी लेकिन जोन डार्कन ये बात नहीं बता पाए, इस बात को नहीं समझा पाए कि एकी तत्व के परमानो का द्रेव्यमान होता है, वो अलग-अलग क्यों होता है? तो ये बात नहीं समझा सके, क्या दोस्ते, ये बात नहीं समझा सके, कि एक ही तत्व के परमानमों का अलग अलग क्यों होता है? क्यों होता है ये बात नहीं समझा पाए ये बात नहीं समझा पाए कैसे बच्चों देखे गौर करके एक्जामपल जैसे मैं बात करूँ H11, H12, H13 ज्यान से देखे हैं बच्चों H11, H12 और H13 बच्चों हाइड्रोजन है ना हाइड्रोजन हाइड्रोजन के तीन समस्तानिक होती है ध्यान से समझेगा बच्चों हाइड्रोजन के कितने समस्तानिक होती है तीन और बच्चों एक समस्तानिक होता है हमारे पास में प्रोटियम क्या है बच्चों इसका नाम क्या है Tritecrum है तो Hydrogen के तीन ही समस्ता जिकूती है केवल H11 H12 H13 बच्चो Deuterium होता है उस Deuterium को हमें D से वी परदर्शित करते हैं और बच्चो Treuterium को हमें केवल D से वी परदर्शित करते हैं और बच्चो मैं यहाँ पर एक भोग मज़ेदार बात बताने जा रहा हूं कि जो हमारे पास में duteum होता है बच्छो इसको हमें थोड़ा हमको जन्नल नौले भी पता होना चाहिए इसी को हमें भारी hydrogen भी कहते हैं क्या कहते हैं भारी hydrogen या heavy hydrogen भी कहते हैं ये बहुत बार basic nutrition पूछ लिया जाता है कि भारी hydrogen क्या होती है जो dutm होता है बच्चो उसे ही हम भारी hydrogen कहते हैं ठेक है ये बात याद रटना बच्चो और बच्चो आपको पता है सभी तो हम भारी जल D2O, सादार जल क्या है H2O और भारी जल क्या होता है बच्चो D2O, बहुत मजेदार बात है इसलिए हम इसको भारी जल कैसे हैं क्योंकि इसके अंदर जो hydrogen है, वह कौन सी है बच्चो कौन सी है, भारी, ठेली hydrogen है और बच्चो इसका जो द्रेमान होता है, वो कितना होता है बच्चो 18 होता है और जमकि इसका क्या होता है, 20 क्योंकि यहाँ जो hydrogen काम में ली गई है, वो protein की काम में ली गई है H11, और बच्चो इहाँ जो hydrogen है, वो H12 काम में ली गई है इसलिए 2 है, तो बच्चो 2 है तो ऐसे 2 काम में लेगे, 2 दुनी क्या हो गई, 4 और oxygen, oxygen का परमानु करमान आठ है, तो द्रेमान संक्या कितनी हो जाएगे, 2 गणी 8 दुनी, 16 तो द्रेमान संक्या oxygen की 16 होती है, तो 4 और 16 बच्चो कितनी हो गई, 20 और जब कि यहाँ पर केवल है, ऐसे 2 है, तो 1 कर 1 कितना हो जाएगा, 2 और 2 पलस से होना कितनी हो जाएगे, 18 हो जाएगे, यह बात जान रखना बच्चो, ठीक है न, आपसे यह भी जान रखना थोड़ा, कि जो भाली ज़ग होता है, उसका अनुबार 20 होता है, और 17 ज़ग होता है, ठीक है, और बच्चो यहाँ पर hydrogen का प्रोटियम है, वो एक मातर समस्था निक है, या फिर मैं कहूं, hydrogen एक मातर तत्व है, जिसके नापिक में neutron की संख्या नहीं है, neutron अनुपस्तित है, और बच्चो, hydrogen के बाल में और facts में बात करूं, तो बच्चो, hydrogen की खो हो जे, Henry Cavendish नापिक ने कीती, ठीक है बच्चो, और hydrogen hydrogen को हम बविश्य का इंदन भी कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चो, बविश्य का इंदन, किसे कहते हैं, hydrogen को कहते हैं, तो चलिए हम हमारे topic पर आते हैं, ठीक है, ये basic बाते हैं आप top page पर लिख लिया तरो, भोत काम की होती है, हमारी chemistry को strong बनाना है, तो ये छोटी-छोटी बा ठीक है, ये बात ध्यान से समझना, ठीक है, बात में सोडी नादन वेगयनिक नहीं, इन समस्थानिकों की खोच की थी, और बताया था, कि समस्थानिक होते हैं, मतलब समस्थानिकों की बारे में नहीं समझा सके, सीधी से बात हम ये भी कह सकते हैं, और बच्चो, दूसरी ब कि एक ही तक्तो के पर्मानु आपस में सयोग क्यों करते हैं, क्यों करते हैं सयोग आपस में, क्या कारण है उनका सयोग करने का, आप आप कहोगे सर आप बता दो, तो बच्चों वेट कीजिएगा, हम बिल्कुल स्टेप वाई स्टेप चलेंगे, जब हमारा चैप्टर नमबर चार आएगा, रासायनिक बंदे, तो वहाँ पर पहला क्युशन यह है, कि पर्मानु रासायनिक बंद क्यों बनाते हैं, पर्मानु सयोग क्यों करते हैं, तो वहाँ पर हमें इस क्युशन का जवाब मिलेगा बच्चों, ठीक है, तो ध्यावर से समझेगा, दूसरा ने बताया कि एक ही तत्व के पर्मानु एक ही तत्व के पर्मानु आपस में सयोग क्यों करते हैं, सयोग क्यों करते हैं, मला वापस में जुड़ते क्यों हैं, बोंड क्यों मनाते हैं, इस बात को जोन डालकर नहीं समझा सके, ठीक है न, अब कहां से समझाएं उस तायम, इलेक्ट्रोन की भी खोज नहीं होई थी, आपको भी पता है, उस तायम तो कि पर्मानु की शुवात द्रश्ची कोन के आदाब पर इंको सिरे दिया जाता है खोजगा सिरे इनको दिया जाता है ठीक है नव, तो एक जान दकना तो यह äक क प्रमानो Waf ovai्ज सैयो क्यों करते हैं इस बाथ को भी जोन ढालतान नहीं समझार सके ठीक है बच्चो यह बात ज्यान से अच्छी तरीगे से समझना और जौन डाल्टन ये बात भी नहीं बता पाए कि जो भिनविन तत्तों के परमान होते हैं उनकी सयोज़ता वेbhar की दरफ्टी से वो अलग-अलग है क्यों होते हैं तो ये बात मी जोन डाल्टन नहीं समझा प कौनसी बात बच्चो कि फिन बिन तत्तो के जो परमन होते हैं, उनकी समय तत्ता अलग-अलग क्यों होती है? क्यों को नहीं पता था कि इनके अंदर इलक्टॉन का वितरन कैसा है, कितने इलक्टॉन है, समय तुक तक किस पर डिपेंड करती है, तो बहुत सारी कमिया है, मैं तो यहाँ पर एक दो कमियों से आपको रूबरो करा हूँ, ठीक है नब, भोँत सारी कमिया है, ठीक है नब, याद है नब बच्चों, यह यह बात भी नहीं बता पाए थे, कि भिन भिन तत्व के, भिन भिन तत्व के, परमाणू, सयो जत्ता, यह, भार की, द्रश्टी से, अलग अलगे, अलग अलगे, क्यों होती हैं, बच्चों इन्हों ने यही तो बता दिया था, कि जो अलग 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 तत्व के परमाणू होते हैं, बच्चों, वो अलग अलग होते हैं, इसलिए उनके, रासाइन गुन धरा में, अलग-अलग होते हैं लेकिन वो ये बात नहीं बता पाए कि ये अलग-अलग तत्यों तो होते हैं मान लिया अलग-अलग तत्यों के परमाणों अलग-अलग होते हैं लेकिन उन तत्यों के परमाणों की सयोजटा अलग-अलग क्यों होती है क्योंकि बच्चों आपको पता है सयोज़क्ता डिपेंड करती है परमानों का जो सबसे भायतम कोस होता है जिसे बच्चों सयोजी कोस कहते हैं और उस सयोजी कोस में कितरे इलक्ट्रोन हैं उन इलक्ट्रोनों की संख्या पर है वो चीज़ डिपेंड करती है उनके सयोग करने कि समता पर depend करती है क्या बच्चो सयोजगता और वाश्टिक्ता में यही है सयोजगता का दिर्दा रणे सयोजगता कोस्नियुपसित इलेक्ट्रोन ही करते हैं और बच्चो समय में इलेक्ट्रोन की खोज नहीं हुई थी इसलिए जोन डाल्टन को मालूम नहीं था कि अलग- अब अच्छी तरीके से किलियर होना चाहिए चलो आप इसका screen source लीजिए पहले ठीक है तो screen source ले लिया होगा आपने अब हम बात करते हैं बच्चो पर्मानों के अवपर्मानिक करों के बारे में कि अवपर्मानिक कर पर्मानों के कौन-कौन से होते हैं और बच्चों की खोज कैसे हुई और बो पर्मानों के अंदर की परकार से व्यवस्तित होते हैं आगी हमारा बस ये topic अप चलने वाले है कि ठीक है, इसके पहले हम बात करेंगे कि खोज कैसे हुई, ठीक है, उसके बाद में इनके इस्तार का निदारान करने के लिए कि परमान के अंदर कहां पर होते हैं, इसके लिए विविन वेग्यानिकों ने अपनी मोडल दिये, जिने परमान मोडल के नाम से जाना जाता है, ठ ठीक है बच्चों, तो यह हम आगी की कक्षाओं के अंदर पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हमारा टोपिक है, आव परमान विके, आवे, परमान विके, कान है, सब एटोमिक पार्टिकल, सब एटोमिक पार्टिकल, ध्यान से समझेगा बच्चों, कि परमान के जो आव परमान परमान वी कंड होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं बच्चो याद रखना अब परमान वी कंड परमान के कितने होते हैं मूल रूप से कितने होते हैं बच्चो तीन होते हैं कितने होते हैं तीन होते हैं और वो बच्चो कौन-कौन से होते हैं तीन एक आता है हमारे पास में इल जिसको बच्चो हम E negative या बीटा negative या पिया हमें E minus 1 0 से क्या करते हैं बच्चो परदसित करते हैं बच्चो सामझने ते electron को हमें E negative से परदसित करते हैं लेकिन हमें radioactive ता की घटना जब पढ़ते हैं तो वहाँ पर जो एक बीटा particle होता है रेडा वेसित वह भी electron के समानी ही होता है electron ही होता है और ठीक है न तो बीटा जो हमें radioactive पढ़ते हैं वहाँ पर हम इलेक्ट्रों को इस परकार से दन्साते हैं बच्चो ध्यान से समझेगा radioactive ता के बारे में भी मैं इस chapter में आपको थोड़ी बहुत जाग का ही दूँगा वेसे हम 12th किलास के अंदर है nuclear physics के अंदर है इस topic को detail से बढ़ेंगे ठीक है न अब ध्यान से समझेगा तो एक तो होता है बच्चो electron दूसरा आता है बच्चो proton दूसरा आप पर मायने कन कोन सा है proton जिसे P positive से परदशित करते हैं यहां पर P small होना चाहिए ठीक है यह बात ध्यान तकरना चाहिए दूसरी बात यहा एकस पोजिक्टिव से क्या करते है बच्चो परदशित करते हैं ठीक है न प्रोटन को P से भ प्रोटोन का पर्तीक होता है और प्रोटोन पर पोजिटिव चार्च है धनावेशित कर है इसलिए मैंने यहाँ पर पोजिटिव चिन लगा दिया ठीक है? और बच्चो तीसरा जो पराव पर्मानिक कर है मून रूप से वहें कुन सा है बच्चो? बच्चो न्यूट्रोन और बच्चो न्यूट्रोन को हमें इसमोल एन से पर्देशित करते हैं क्योंकि न्यूट्रोन होता है वहें एक उदासीन कर होता है इसलिए बच्चो न्यूट्रोन समद है वहें न्यूटल से बना है उदा सीन को क्या कहते है न्यूटल और न्यूटल से बच्चो ये क्या आया है न्यूट्रोन आया है और बच्चो ये न्यूट्रोन कैसा होता है उदा सीन कर होता है कैसा कर होता है उदा सीन कर और बच्चो इन तीनों को याद करने की मैं आप एक ट्रिक बताता हूं कि आप किस प्रकार से इनको याद कर सकते हों, इनके खोज करता होंगो, तो वो ट्रिक हमारे पास भी क्या है बच्चो, इंट पगे नाच, इंट पर पग रखे नाचो, इंट पर पग रखे नाचो, बच्चो यहाँ पर इ का मतलब क्या है, एका मतलब है इलक्ट्रोन और टै का मतलब बच्चो क्या है तामसन बच्चो इलक्ट्रोन की खोज किसने की थी तामसन ने और बच्चो तामसन ने और ये तो तामसन है वह एकी ही आदमी है अलग-अलग आदमी नहीं है ठीक है बच्चो कहीं भुकों में आपको तामसन लिख बच्चो ये एक ही है, ये विदेश ही है, अंग्रेज है, इनके नाम होते कुछ ऐसे हैं, हमारे नाम तो बहुत सिंपल है, कालया, दोडया, ठीकर ना, कहीं कोई बॉलने में प्रोब्ला भी नहीं होती, ठीकर ना, और बच्चो पै, पै का मतलब यहां पर है, हमारे पास में और बच्चो प्रोटॉन की खोज किस ने की थी, गोल्ड इस्टिम ने, अब आप में से कुछ बच्चो बच्चे कहेंगे, सर नहीं, प्रोटॉन की खोज रदर फोड ने की, तो बच्चो मैं आपको ये डाउट बिलकुल के लिए दरूंगा, जब आपको प्रोटॉन के ब किसको करना है, ये सबी बाते बच्चो हम प्रोटॉन की खोज के अंदर पढ़ने वाले हैं, प्रोटॉन जब पढ़ेंगे, वैसे आप गोल्ड इस्टिम ही करना, क्यों करना, इंतजार करो बच्चो, ठीक है, वहाँ पर बिलकुल डेटेल से गहलाई से बात करेंगे, ठीक और चैक का मतलब बच्चो क्या है, जैम्स चैडविक है, जैम्स चैडविक ने 1932 में न्यूट्रॉन की खोज की थी, इस परकार से बच्चे परमानों के तीन मूलकण है, ठीक है ना, यादटना, इंट पक नाच, इमतलब इलेक्ट्रोन टे मलत तामसन, इलेक्ट्रोन की ख प्रोटन की खोज गोल्ड इस्ट्रिन ने की और न्यूट्रोन की खोज बच्चो किस ने की, चैडविक नामत मेगरिक ने की, जैम्स चैडविक ने गुर्णुस या 32 में खोज की, ध्यान सुनों बच्चो, इसके अलावा परमानों के कुछ मूलक, कुछ अन्यकन और भी हो मैं बात करूँ बच्चो, पोजिट्रोन, किसकी बात करूँ, पोजिट्रोन की, बच्चो जब पोजिट्रोन होता है, परमानों का एक अन्यकन पोजिट्रोन भी होता है, जिसकी खोज एंडरसन नामत मेगरिक ने की थी, इसने की थी बच्चो, एंडरसन नामत मेगरिक ने इसे बात करूंगा क्या-क्या जो चीजे है वो इंपोर्टेंट है ठीक है जब हम जे डबली की और नीट बगरा की तहियारी करेंगे तब हमारे बहुत यूजफुल होगी एकला से ठीक है यह यह मान के चलो यह पूरा टोपिक है अपना चैप्टर होने के बाद में मैं आपक इसके बाद पोजिट्रों हो गया एक आता है बच्चों हमारे पास में कौन सा कण आता है एंटी प्रोटोन आता है एंटी प्रोटोन एक होता है आमारे पास में बच्चों मेसोन बच्चों याद रखना मेसोन मेसोन करही नाभी की यह बलों के लिए उत्तरदाई होता है नाभी की यह बल क्या होते हैं इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा जब मैं नाभी पढ़ाऊंगा आतको कि नाभी की खोज भी युकावा नामेक वेगे निग नहीं की थी और बच्चो नाभी के बल है जो उत्पन होते हैं नाभी के अंदर है वो मेसोन करों के विनिमे के कारण ही उत्पन होते हैं मेसोन करों के आदान परदान के कारण ही नाभी के बल उत्पन होते हैं ये सिद्दान था, युकावा मैसो, युकावा था, मैसोन सिद्दान था, ठीक है न, जिसे युकावा मैसोन सिद्दान भी कहते है, उसके बाद में चोथा हमारी पास में आता है बच्चो, न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो, ठीक है बच्च कि इनके अलावा पर्मानों के ये 3 औ partners मुल् γत्य करने उनके अलावा और भी है इन चार के अलावा भी और भी है लेकिन हम इस पेशिकलंति इनके बारे बहुत ज़्यादा गहराई से बात करेंगी उसके अलावा इन कुछ जो मैन मैन है उनके बारे में भी हम बात करेंगे जिनसे हमारे कॉंप्रिटिव एक्जाम में क्यूशन कुछे जाते हैं बच्चों ठीक है तो पहले तो आप है और ध्यान से समझेगा अब देखे एलक्ट्रोन प्रोटोन न्यूट्रोन है न वो बर्म करते हैं कि जो अवपर्मानिक कन है न बच्चों ये कहां पर किस प्रकार से व्यावस्तित होते हैं ध्यान से समझेगा एक एक बातों को बहुत अच्छे से समझेगा बच्चों देखो, सबसे पहले तो मैं बच्चों कर आपको बताओं, जो हमारे पास में जो परमान होता है, क्या होता है बच्चों? परमान होता है, बैप परमान बच्चों मुख्या रूप से दो भागों में बटा होता है, कित्रे भागों में बटा होता है? दो भागों में, आप सब लुख्त भानी तो देखो, अभी मैं आपको बताया कि जो हमारे पास में परमान के मून परमान को केंधर करो क्या कहाtा जाता है बच्चो न्यूकली ओन कहा जाता है newquelion कहा जाता है ये बात भी आप अच्छे से ध्यान लखना और बच्चों नाभी के चार ओर जो भायतम भाग उसके अंदर electron क्या करते हैं चक्क्र लगाते हैं अब ध्यान से समझेगा एक बराम फिर सिर्फ वहीँ पर आते हैं कहां जोन डोल्टन के पर्मानु से दान पर, जोन डोल्टन ने बताया था, कि जो पर्मानु होता है वो ऐ विभाजीकर होता है, पर्मानु को हम विभाजित नहीं कर सकते हैं, लेकिन बच्चों, जे जे थोंसन ने, सन 1870 मठ्यानवे में, इलक्टॉन की खोज करके यह साबित कर दिया कि जो परमानु होता है वो एविभाजिय नहीं है अब परमानु क्या हो गया विभाजित हो गया और सबसे पहले हमें परमानु के किसे आव परमाने कड़ की खोज होई थी पहले इलेक्ट्रोन की खोज होई थी बच्चो ये बात आप अच्छे के बारे में पढ़े उससे पहले में आपको बेसिक बाते बता देता हूं बच्चो जिससे हम इलेक्टोर और आगे के जो भी हमारी क्लासे उनको हम भोती भैतरीन तरीके से अच्छे से हम समझ सके और आपके अच्छे से समझ में आ सके ठीक न इसके लिए मैं आपके कुछ बे आरणन से समझीएगा बच्चो эта बच्चो जो परमानों होता है रो बिलकुल परमानों porn क्या होता है गोल अ होता है इक गोला होता है परमानों का मैं इंडर प्रमानों की अंदर जो pry जो आपने सबस्रों को अनब मत और होते हैं सब्रमान कंप आ है उसको इलाक्रstein Прीबच्च अब ध्यान से समझेगा, सबसे पहले मैं बात करूँ बच्चो किसके बारे में परमानु के बारे में, ध्यान से समझेगा परमानु के बारे में, सबसे पहले बच्चो अगर मैं बात करूँ, परमानु की जो खोज है, परमानु की खोज का सरय किसे दिया जाता है, बच्चो परमानों के बारे में बैसे तो सबसे पहले भारती अधार्षनिक महर सी कनाड़ ने बताया था लेकिन बच्चों महर सी कनाड़ का ने जो बताया था वो कोई सैधान दिक या फिर मैं कौन कोई ओध्रेंटिक प्रूफ नहीं था उनके पीछे ठीक है ना कोई वैग्यानिक बताया था इसलिए बच्चों जो परमानों की खोज का सरे है वो किसे दिया जाता है जो डालतन को दिया जाता है वैसे हमारे भारती अधार्षनिक महर सी कनाड़ ने इसा के जलम के 600 वर्स पहले ही परमानों के बारे में बता दिया था बच्चों ठीक है नेकिन खोज का सरे किसे दिया दाता है तो किसे दिया दाता है बच्चो जोन डालतन को तो परमानों की खोज किसने की बच्चो जोन डालतन ने की उसके बाद में बच्चो कर मैं बात करूं परमानों का जो तिर्जा होती है परमानों की क्या होती है बच्चो तिर्जा तिर्जा कहूं या मैं आकार का निर्दाल बच्चो तिर्जया से ही होता है ठीक है तो परमानों की तिर्जया कितनी होती है तो बच्चो याद अबना परमानों की तिर्जया कितनी होती है दस की पावर माइनस दस मिटर कितनी होती है दस की पावर माइनस दस मिटर होती है लेकिन बच्चो अगर आदा बच्चों क्या है 10 की पावर 2 cm तो बच्चों अधर इसको मैं मिटर को cm में चेंज करूँगा तो इसको सो से multiply गरूँगा बतलम मैं कह सकता हूं कि 10 की पावर पलस की दो से मल्टिप्लाइट रूँगा अब बच्चो आपको पता है जब आधार समान होती है तो गुणा में घाते जुड़ती हैं तो माइडस की दस पलस की दो तो बच्चो माइडस के आठ सेस रहे गए क्योंकि आधार क्या है समान है तो बच्चो हमारे पास में क्या जाएगा दस की पावर माइनस आठ सेंटी मिटर तो बच्चो परमान पाकार अगर सेंटी मिटर में बोले तो हमारे पास कितना जाएगा दस की पावर है दस की पावर माइनस आठ सेंटी मिटर और मिटर में बोलें तो दस की पावर माइनस 10 मिटर अब बच्छो ध्यान से समझना जो दस की पावर माइनस 10 मिटर होता है इसे बच्छो हम क्या कहते हैं? एक Angostrone क्या कहते हैं एक Angostrone कहते हैं और बच्चों Angostrone को A Nord से पर्देशित करते हैं ये बात आप अच्छे से ध्यान धखना कि परमानों का आकार कितना होता है या तिर्जा कितनी होती है 10 की पावार माइनस 10 मिटर Centimeter में बोले तो 10 की पावर माइनस 8 cm बच्चों ये unit conversion आपको अच्छे से आरी चाहिए Centimeter में बोले तो 10 की पावर माइनस से 8 cm और Angostrom में बोले तो 1 Angostorm काफी बढ़ा एग्जाम में ये भी कुछन कुछ रिया जाता है कि पर्मानों के आगार किस कोर्थी का होता है नेनोमेटर कोर्थी का या माइक्रोमेटर कोर्थी का या हर्मी कोर्थी का या एंगर्श्नों कोर्थी का तो बच्चों याद रखना एंगर्श्नों कोर्थी का होता है ठीक है यह बात ध्यान रखना उसके बाद में बच्चों अगर मैं बार करूं नेक्स चर्चा करूं परमानों के बारे में तो बच्चों नेक्स हमारे पास में बात आती है कि जब परमानों होता है उसकी जो परकरती होती है नेचर होती है वो कैसी होती है तो बच्चों याद रखना परमानों की परकरती कै कैसी होती है उदासीन प्रकरती का होता है। क्या बताया कि परमान जो होते हैं वो वैदुत के क्या होते हैं वैदुत उदासीन होते हैं। परमान की प्रकरती क्या है बोलते हैं उदासीन और इसके बारे में बच्चो सबसे पहले किसने बताया था जे जे थोंसने सबसे पहले बताया था कि परमान क्या होता है। उदासीन होता है। जेजे थोंसन ने कब की थी बच्चो ये खोज की थी बच्चो जेजे थोंसन ने सन अठारा सो सत्यान में में और बच्चो अठारा सो सत्यान में जेजे थोंसन ने खोज करके सन अठारा सो अठारा सो अठारा में में ये बात बताई कि ये पर्मानु के अंदर किस प्रकार से व्यमास्नी तुक होती हैं, ठीक है बच्चो, तो ये चेजे थोंसन ने कब की, 1870 में में, कब की 1877 में, जेजे थोंसन ने बच्चो क्या की, खोज की, अब बच्चो, जेजे थोंसन ने इलक्ट्रोन की खोज कैथोर किरणों से की थी किस किरणों से की थी कैथोर किरणों से की थी बच्चों इनके बारे में भोध घहराई से हम चर्चा करेंगे कि ये कैथोर किरण क्या होती है ठीकर कैथोर किरण नाम क्यों पड़ा इनके परकर्ति क्या होती है इन पर आवेस क्या होता है सारी बाते करेंगे बच्चो त्याल से समझना उसके बाद मैं अगर बच्चो मैं बात करूँ इलक्ट्रोन के बारे में तो इलक्ट्रोन होता है बच्चो उसे इलक्ट्रोन पर जो आवेस होता है आवेस होता है बच्चों वो कितना होता है पहली बात तो इलेक्ट्रोन पर जो आवेस होता है वो माइनस का होता है और माइनस का कितना होता है एक पॉर्ट चैंट टू दस की पार माइनस 19 कूला होता है देखो मैं बेसिक बाते बता रहा हूं मैं इलेक्ट्रोन नहीं पढ़ा माइनस एक पर चाहिन को टैन की पार माइनस उनिस कूलाम होता है ठीक है माइनस यहाँ पर भी माइनस और यहाँ पर भी माइनस यह बात के लिए और बच्चों इलक्ट्रों पर जो आवेस की गणना की थी न वो गणना किसने की इलक्ट्रों पर आवेस की गणना आवेश की गणदा किसने की अमेरीकी वैग्यानी के अमेरीकी वैग्यानी के अमेरीकी वैग्यानी के आरे मिली करने की किसने की आरे मिली करने और मिली करने ये गणदा करने के लिए एक बहुत फैमस परियोग किया था बच्चो बोत important है और उस परियोग का नाम बच्चो क्या है तेल बूंद परियोग क्या है बच्चो तेल बूंद परियोग तो ये भी याद रखना कि जो इलेक्ट्रोन पर जो आवेश की गणदा किसने की बच्चो तो याद रखना है इलेक्ट्रोन पर आवेश की गणदा क कैसी होती है, बच्चो, कैथोड केरना से हुई है, ये बात आप अच्छी तरीके से बच्चो ध्यान रखना, किलिए, अब देखो बच्चो, उसके बाद में अगर मैं बात करूं, तो इलेक्ट्रोन की जो परकर्ती होती है, क्या होती है बच्चो, परकर्ती, आपको पता है इलेक्ट्रोन पर आवेस कैसा है, रिनात्मक आवेस है, तो जैसा आवेस होगा, वैसा उसकी क्या होगी, परकर्ती होगी, तो याद रखना, इलेक्ट्रोन की जो परकर्ती होती है, वो कैसी होती है बच्चो, रिनावेसित होती है, कैसी होती है, रिनावेसित होती है, ये ब बच्चो इनको एलक्ट्रों की खोज की लेकिन बच्चो इनको इसके बार में मैं आपको निटेल से बता हूँगा अब कभी वीडियो डालूँगा टाइम मिलेगा तब है तो बच्चो जेजे थोमसं को याद हखना जे थोमसं को जो नोबेल पूस्कार था वो एलेक्न के खोज के लिए नहीं मिला था वो किसके लिए मिला था गैसों की विद्दू चालकता के सिद्दान एए उसकी प्राइगिक जाज के लिए मिला था बच्चो और कब मिला था 1906 में मिला था और बच्चो मजएदार बात ये है कि J.J. Thomson को जो नोवेल पुरुष्का है वो रसा हैं केमेश्ट्री में नहीं मिला था वो किस में मिला था फिजिक्स में मिला था ये बात ध्यान रखना तो एक बात ये भी याद रखना जे जे थॉम्सन को जे जे थॉम्सन को सने 1906 में कौन से छेतर में भोती की के छेतर में जैसो की चालक ताके सिद्धा नंत एं एं प्राय की के जांच के लिए दिया गया प्राय की के जांच के लिए दिया गया ये सभी बेसिक बाते बच्चो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि नोबियल प्रुषकार को उन से छेतर में दिया गया भोती की के छेतर में दिया गया गैसो की चालक ताके सिद्धा नंत को बताने के लिए और उसकी प्राय की जांच को बताने के लिए क्या दिया गया बच्छो J.J. 손osar को Nobel कुरुषकाद दिया गया तो ये बात किसकी हो गई बच्छो elektron की हो गई चलो एक ब Obama इसका screenshot लीजियेगा एक बर screenshot लीजियेगा ठीक है screenshot लीजियेगा आप इसका हाँ ले लिया है वह समने तो देखो यह हमारी electron के बारे में बात होगी, यह electron, ठीक है, basic बात है करें, electron के बारे में और गहराई से बात करेंगे, जब मैं electron कड़ा हूँ, इसके जश्वार, कि जो class होगी, वो electron की होगी, अब ध्यान से सुनिएगा बच्चो, और अब देखो, परमानों का जो इस center part होता है न, वो क करते हैं, ध्यान से समझना, सबसे पहला question यह आता है, कि नाभी की खोज किसने की, नाभी की खोज, तो बच्चो याद रखना, नाभी की खोज का सरय किसे दिया, नाभी की खोज किसने की, रदर खोडने की, किसने की थी बच्चो, रदर खोडने की थी, किसकी खोज, नाभ परियोग से की नाभिक्य भूतिकी है उसके अंदरे बहुत बड़ा योगदान है nuclear chemistry की बात करू physics में बोलो तो nuclear physics की बात करू तो नाबिक के बारे में radar phone ने भूस सारी बात दी बताईए नाबिक की खोज भी radar phone नी किये और बच्चो नाबिक का एक बुन होता है याद रखना radio activity बच्चो radio activity होता है ना इधर मैं इधर बता रहा हूं ये भी आदक ना जो radio activity है radio activity बच्चो radio activity की जो खोज है ना खोज वो खोज किसने की थी हेंडरी बेकुरल दे किसने की है हेंडरी बेकुरल दे और कब की है बच्चो वो की है 1896 में ठीक है और बच्चो ये radio activity किसका गुन होता है किसका गुन होता है नाभिक का गुन होता है किसका गुन होता है परमानों का गुन नहीं होता है रेडियो की होता है किसका गुन होता है नाभिक का गुन होता है यह बात ज्यान रखना ठीक है वैसे मैं बता हूँ ला रेडियो एक्टिव पदार किसे कहती है ठीक है ओड गैरा इसे बात करेंगे आगे अब यान जे समझेगा तो रदरफोर्ड ने ना भी किया है भोती की ना भी किया फिर मैं कहूं नुक्लियर केमिश्टी के अंदर बहुत सार वरक किया है यहां तक की रेडियो एक्टी विगटन का नियम भी दिया है सोडी ना भी वेगनी के साथ मिलकर जो आपने सुना होगा रदरफोर्ड सोडी का नियम आप तो क्या सुनोगे भी 12th क्लास में पढ़ोगी इसके बारे में तो यह भी याद रटना तो बच्चो रदरफोर्ड का ना भी किया भोती की के अंदर बहुत बड़ा योगदान होने बच्चो रदरफोर्ड को ना भी किया भोती की का जनक भी कहा जाता है यह भी याद रटना रदरफोर्ड को रदरफोर्ड को ना भी किया भोती की ना भी किया भोती की का जनक भी कहा जाता है जनक भी कहा जाता है ये बाते हैं आप अच्छी तरीके से तोड़ा ध्यान दखना ठीक है ना और सुनू बट ध्यान से समझना नाविकी ये भोतिकी का जनक किसे कहा जाता है तो आप क्या बताओगे रदरफोर को कहा जाता है, किसे कहा जाता है, रदरफोर को कहा जाता है, ठीक है ना, नाभी की है जो भोतिकी होती है, वो फिजिक्स के एक ब्रांच है, मोडरन फिजिक्स, और मोडरन फिजिक्स में एटोमिक के बारे में, और नुकलियर के बारे में, इलक्रोनिक के बारे में quantum अगरा के बारे में इनके बारे में इस पर डीचीज आती है बच्चो ठीक है ना अब देखो उसके बार में बच्चो अगर मैं आकार के बारे में बात करूँ नाभी के आकार या तिल्या के बारे में बात करूँ तो बच्चो नाभी की जो तिल्या होती है वो 10 की पाउर माइनस 15 मिटर होती है सेंटी मिटर में बोले तो गोई 10 की पाउर 2 से बुणा कर देंगे तो क्या दाएगा 10 की पाउर माइनस 13 सेंटी मिटर और बच्चो आपको पता हो तो 10 की पार माइनस 15 मिटर को क्या कहते हैं एक ठेम्टो मिटर क्या कहते हैं और बच्चो इस ठेम्टो मिटर को ही सोट कट में क्या बोला जाता है एक फर्मी क्या बोला जाता है फर्मी और फर्मी को सोट कट में क्या बोला जाता है एक फर्मी बच के सम्मान में ये फर्मी रखा गया ठीक है तो याद रखना आप से पूछा जाए नापिक का आकार या तिर्जा कितनी होती है दसकी पार माइनस पंद्रा मिटर या काओगे आप सर्फर्मी कोटी की होती है ठीक है ये बात के लिए उसके बाद में बच्चो ज्यान रखना कि जो नापिक होता है उस नापिक पर जो आवेस होता है क्या होता है आवेस वो आवेस कैसा होता है बच्चो पोजिटिव होता है क्योंकि आपको पता है नापिक में दो चीजे हैं एक प्रोटोन और एक न्यूटोन न्यूटोन क्या है उदासी इनकर है प्रोटोन क्या है पो तो नाविक पर आवेस कैसा होता है धनावेस होता है ये किसके कारण होता है बच्चों ये आवेस होता है प्रोटोन के कारण इसके कारण होता है प्रोटोन के कारण होता है ये बात भी आप ध्यान दखना उसके बाद में अगर बच्चों में बात करूं और बेसिक बात है कि नाविक का अव्याओर, नाविक के अव्याओर, नाविक के कौन-कौन से हमें होते हैं, तो बच्चो नाविक दो चीजों से मिलकर बनाएं आपर, एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूटॉन, और बच्चो प्रोटॉन न्यूटॉन को समली दूरूप से हमें क्या कहते हैं, नूप्रोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटोटो इसका बातना मिलेकाण ने किया था, तेल बूद्ध परयोग से किया था, ये बात भी आप याद रखना और बच्छो रदरफोर्ड को भी नोबेल पुरुषकार मिला था, कब 1908 मैं मिला था, लेकिन ये किस छेतर में मिला था, ये याद रखना, बच्छो, chemistry के अंदर मिला था किसको रदर पूर्ड को ठीक है ना वैसे भोतिकी में बहुत सारा कारिये किरिया है किया इनो लेकिने इनको जो नोबिल प्रुषकार मिला है बच्चो वो किसके लिए मिला है बच्चो chemistry के शेतर में मिला है ये बात आप ध्यान लगना जबकि ठोम सरको भोतिकी के शेतर में नोबिल प्रुषकार मिला है बच्चो एनपा कर प्रकिनन प्रियोग के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे अब इलक्टोन प्रोटोन और न्यूटोन अब आपने देख लिया कि ये कहां होते हैं परमानू के अंदर किस प्रकार से व्यवस्तित होते हैं अब जब हम आगे पढ़ेंगे तो अब हमारे भोत अच्छी तरीके से अब हम वहीं से स्टार्ट करेंगे कहां से जहां सन 1808 से जोन डॉल्टन का परमानू मोडल खतम हो गया उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे कौन-कौन सी घटना घटी दोई ठीक है न और हम यहां पर आएंगे गुनी सो हमें 4-6 के अंदर हम यहां तक की बात करेंगे अगली किलास में मतलब इलक्ट्रों के बारे में बात करेंगे बिल्कुल step by step इनकी हिस्ट्री को भी साथ में लेते हुए बहुत मजेदार तरीके से हम बच्चो आगे किलास को पड़े हुए ठीक है तो यहां तक आप सभी के अच्छी तरीके से clear होना चीए चलो पहले आप screenshot ले लीजिएगा इसका ठीक है screenshot ले लीजिएगा तो screenshot ले लिया होगा आप सभी ने चलो तो बच्चो ज्यान रखना चलो आज की किलास को बच्चो हम यहीं तक रखते हैं मिलते हैं हम अपने अगली किलास में तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद नमस्कार, थेंक्यू, बाइ बाइ